जी दोस्तों में हूँ आपका दोस्त तारी शुगानी अब सबका सवागता है मेरे यीटूब चैनल मैथेमेटिक वर्ड में सो गाइस आज हम सीखने वाले हैं सर्कल क्या है इस सेट अफ पॉइंट विच इक्व इसका मतलब यह हुआ कि सेंटर से इक्व डिसेंस पे जो नमबर आफ पॉइंट से उसको हम सर्कल के दे हैं ए justo अबिज अबिजे पॉइंट पॉइंटको को किया पॉइंटर पॉइंट से इस है इस के बोपर आफ रेडियस गारे R is equal to D by 2, radius को R से denote के जाता है, D by 2, here D for diameter, इसका मतलब यह हुआ, radius half of the diameter के equal है, half of the diameter is called radius, यह भी हम कह सकती है, diameter, distance from one point to another point of circle through center, circle के किसी एक point से, दूसरी point तो को distance है through center, उसको को क्या बोलते है, diameter बोलते है, D is equal to 2R, D is equal to 2R क्यों लिखा है, मैंने स्ली लिखा है क्योंकि यह radius के double होता है, 4, distance from one point to another point of circle, है distance from one point to another point but not from center of the circle, circle के किसी एक point से, दूसरी point तक जो distance है, उसको हम चार्ड बोलते हैं, लेकिन जो distance है, वो center से पास नहीं होना चाहिए, तो उसको हम क्या बोलेंगे, चार्ड, circumference, distance around the circle is known as circumference, जो circle के अरौन जो distance है, इसको हम क्या बोलते हैं, circumference, circumference, इकल किसके होता है, 2 pi r, 2 pi किसके होता है, 360 तो c is equal to 2 pi r, और pi is equal to 22 by 7, और 3.14, we can say that, तो pi की जो value है, 22.7, so 22 by 7, tangent, a line that intersect a circle at only one point is called tangent, जो इस circle की किसी एक point पे, intersect करें, meet करें, तब इसको हम बोलेंगे, यह tangent है, secant, a line that intersect a circle in two points, एक एसी line जो circle को, दो points को enter करें, मतलब एक एसी line जो circle के दो points को intersect करें, दो points को meet करें, तब उसको हम क्या बोलेंगे, secant, सो गाइस, I hope आपको यह मेरे वीडियो बहुत पसंद आया होगा, अगर पसंद आया है तो like करना, share करना, subscribe करना, और हाँ, bell icon को जरूर क्लिक करना, क्योंकि मेरे आने वाले मज़िद जो की जानकारी आप लोगों को मिलती रहे, thank you so much